जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। दोस्तों, आज के यह वीडियो ईवीएस के ए टू जेड निचोड़ यानी 50 क्वेश्चंस श्रृंखला में ऐसे एनसीईआरटी क्वेश्चंस हमने लिए हैं जिसमें पैडागोजी और कॉन्सेप्ट एनसीईआरटी ईवीएस को पूरा खत्म करेंगे, पूरा धुआँ धुआँ करेंगे। बस बने रहिएगा। ऐसे अगर 50 क्वेश्चन अगर आपने ये देख लिए तो एग्जाम फतेह हो जाएगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यहां पर यह है कि ईवीएस में शैक्षिक भ्रमण का मूल उद्देश्य क्या है। अब ध्यान दीजिएगा, ये जो डैश डैश है इसमें आपको एक ऑप्शन भरना है, क्योंकि CTET जो ईवीएस पूछा जाता है, याद रखिएगा जो सीबीटी में पूछा जाता है ऑनलाइन एग्जाम में, वो इसी तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में ट्रेंड होते हैं। कह रहा है कि भाई ईवीएस में शैक्षिक भ्रमण का मूल उद्देश्य क्या है। अब भाई ऑप्शन में ए में दिया गया है कि बच्चों की ऊर्जा का विकास करना, छात्रों को हस्त गतिविधि आधारित अनुभव को प्रदान करना, ऑप्शन नंबर बी, समाजीकरण को बढ़ावा देना एंड टीम भावना को बढ़ावा देना। आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी इसलिए हो जाएगा, हम कुछ ट्रिक्स भी इस्तेमाल करेंगे जब भी कोई एग्जाम में हमें भ्रमित करता है option number A B C D, तो हमें ये लगता है कि कभी-कभी दो ऑप्शन सही होते हैं, तो वो भी हम ट्रिक्स इस्तेमाल भी करेंगे। अब ध्यान दीजिएगा, शैक्षिक भ्रमण का मूल उद्देश्य इसलिए हो जाएगा क्योंकि बड़ा आंसर है और पॉजिटिव आंसर है, बच्चों को सीखने को मिलेगा, खुद से बच्चे सीखेंगे, हस्त गतिविधि आधारित अनुभव भी प्रदान मिलेगा, अनुभव भी जो है उस एनवायरनमेंट में मिलेगा बच्चों को। तो आंसर हमारा बी लॉक हो जाएगा। याद रखिएगा, जब बच्चा भ्रमण करता है, क्या जब बच्चा भ्रमण करता है तो उसका जो ज्ञान होता है वो क्या होता है, वो स्थायी होता है, उसका ज्ञान स्थायी होता है। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं कि कोई भी अगर बच्चे को भ्रमण करा रहा है तो उसको जो, अ, सीखने को मिलेगा वो बेहतरीन वाला यानी स्थायी त-, तौर तरीका सीखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। आप सब कैसे हो? यदि आप बन, आप बनना चाहते हैं शिक्षक और शिक्षिका तो चैनल को ईमानदारी से सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम अध्यापक वैकेंसी की बात करते हैं। चलिए, उच्च ज्वर तेज बुखार के साथ कंपकपी जिसका उपचार सिनकोना पेड़ की छाल से किया जाता है, तो वह कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? तो दोस्तों वहां पर अगर आप सिनकोना की बात करते हो तो मलेरिया हो जाएगा। याद रखिएगा, मलेरिया की जब भी बात होती है तो मलेरिया को खोजने वाले रोनाल्ड रास हैं। क्या है? रोनाल्ड रास ने सबसे पहले यह बताया कि मच्छर से ही भैया क्या होता है, मलेरिया होता है। मच्छर के पेट में ताका झांकी करने वाले रोनाल्ड रास रहे हैं। एक साथ में और मैं बता देता हूं, डेंगू जो है ये क्या है, ये एक वायरल डिजीज है, तो वायरस से होने वाला डेंगू होता है। और मलेरिया जो होता है ये प्रोटोजोआ से होता है। ये भी बात दिमाग में आपको बैठा लेना है। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन नंबर 3 पर हम बढ़ेंगे, चलेंगे, जवाब दीजिएगा आंसर क्या होगा। चलिए बताइए, यहाँ पर आंसर क्या हो सकता है कि आप एक ईवीएस की कक्षा को संचालित कर रहे हैं, आप निम्नलिखित में किस मुद्दे पर कक्षा में चर्चा नहीं करेंगे? बड़ा अच्छा प्रश्न है कि आप एक अध्यापक अध्यापिका हैं, ध्यान दीजिएगा, आप एक अध्यापक अध्यापिका हैं और आप क्या कर रहे हैं कि मुद्दे पर चर्चा करना चाहते हैं, लेकिन क्या आप नहीं करेंगे ये आपको बताना है। बहुत बढ़िया, सुबह आठ बजे वाली क्लास बेटा चली है। हाँ देखिएगा, यहाँ पर जो आंसर क्या हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी लॉक हो जाएगा। रूस यूक्रेन युद्ध संकट नहीं चलना चाहिए, याद रखना है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर बी है यही एक निगेटिव ऑप्शन आता है, क्योंकि प्राइमरी के बच्चे रूस यूक्रेन संकट अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे से क्या मतलब रखेंगे, आंसर हमारा बी चला जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके स्क्रीन पर है, कह रहा निम्नलिखित में कौन सा खाद्य पदार्थ रेशा युक्त है? खाद्य पदार्थ रेशा युक्त है, आपको लॉक करना है। बहुत बढ़िया, थोड़ा सा फास्ट करेंगे, फिफ्टी क्वेश्चन है, ज्यादा से ज्यादा दस से पंद्रह मिनट लेने चाहिए मुझे लगता है ऐसा, ठीक है ना। चलो बताइए, बहुत सुंदर। खाद्य जो है, खाद्य रेशा युक्त की अगर मैं बात करता हूं तो जितने भी ऑप्शंस की बात मैं करूं, तला हुआ भोजन, क्या तला हुआ भोजन जो होता है उसमें खाद्य युक्त रेशे होंगे? मैं आपको बताता हूं खाद्य युक्त रेशे किसमें किसमें हो सकते हैं। देखिएगा, खाद्य युक्त रेशे जो होते हैं वो फल और सब्जियों में ज्यादातर देखने को मिलते हैं, वैसे दाल में भी होते हैं, लेकिन फल और सब्जियों में ये आहारी रेशे होते हैं। इनको रुक्षांश पादप के नाम से जानते हैं। क्या रुक्षांश पादप के नाम से जानते हैं? इनको कहा जाता है आहारी रेशे, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक है। आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी लॉक हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन नंबर फाइव पर, जो पैडागोजी का एक बड़ा क्वेश्चन है, आपको लॉक करना है। चलिए, हाँ, और ये जो आहारी रेशे होते हैं ये क्या करते हैं दोस्तों, जो हमारे शरीर में पचे हुए भोजन की के अलावा जो अपच भोजन होता है ना, जो पचता नहीं है, उनको बाहर निकालता है। ये भी आपको याद रखना है। बच्चों में जीवों के बारे में समझ को विकसित करने के लिए विद्यालय में निम्नलिखित में कौन सी गतिविधि आयोजित की जा सकती है? बड़ा सुंदर प्रश्न है। और आप एक अध्यापक अध्यापिका अगर बनेंगे तो कौन सी गतिविधि आयोजित करेंगे, जरा कमेंट कीजिएगा। विद्यार्थियों से जीवों के बारे में एक अध्याय को पढ़ने को कहें, वन्य जीव पर एक फिल्म चलाएँ, option number A, option number B, चिड़ियाघर की यात्रा की योजना बनाएँ और बच्चों को विभिन्न प्रजातियों और उनके आवासों के बारे में जानने की जानने में मदद करें, या छात्रों से अपने पसंदीदा जानवर के बारे में निबंध लिखने को कहें। अब इन सबसे बेस्ट आंसर, सबसे बड़ा आंसर और पॉजिटिव आंसर देख, देखिए निकल कर आ रहा है कि एक योजना आप बना लें कि भैया जीवों के बारे में विकसित अगर करनी है समझ तो यात्रा कहाँ की बनाएँगे, चिड़ियाघर की। और अगर चिड़ियाघर में पहुँच जाते हैं तो अलग-अलग तरीके के, हर तरीके के जीव आपको देखने को मिल जाएँगे, पशु पक्षी देखने को मिल जाएँगे। तो वहाँ अगर चले जाते हो तो सारे काम सॉल्व हो जाएँगे, है ना। और योजना अगर बना लेते हो और बच्चों को विभिन्न प्रजातियों के बारे में, आवासों के बारे में कि कैसी प्रजाति कौन सी क्या खाती है, कहाँ रहती है, इनके कैसे घर होते हैं, है ना, तो ये सबसे बेस्ट रहेगा। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके स्क्रीन पर ये रहा।
CTET में बस पैडागोजी अगर आपको सॉल्व करनी है तो एक मूल मंत्र मेरा याद रख लो, कभी भी निगेटिव नहीं सोचना है, बच्चों को पॉजिटिव वे में ही आंसर आपको क्लिक करना है, करवाना है, ठीक है ना। तो चलिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या कह रहा है। चक्रवात से सर्वाधिक विनाश किस क्षेत्र में होता है? चक्रवात यानी साइक्लोन की बात हो रही है, और अगर हम साइक्लोन की बात कर रहे हैं दोस्तों तो हम ये कहेंगे, हम ये कहेंगे कि अगर भारत ही आप ले लीजिएगा, भारत का ये दक्षिण इलाका है ना, और भारत का ये अगर दक्षिण इलाका है तो आप ये जानते हो कि जब हम हिंद महासागर की बात करते हैं, ये हिंद महासागर है, और अगर इसमें कोई तूफान आता है तो ये किस पर अटैक करेगा? ये भारत की भूमि पर अटैक करेगा। समुद्र तटीय इलाका जो होता है यही ये कहीं ना कहीं एक अटैक वाला क्षेत्र होगा, तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये देखिए कोई बता रहा पठारी हो जाएगा। अरे पठारी अगर आपको पता हो, हो कि पठार होता क्या है तब तो आप लगाएँगे ना पठारी क्या है। पठारी वो क्षेत्र होता है जो पर्वत से थोड़े से नीचे होते हैं, ऊपर फ्लैट होते हैं, ठीक है ना। जो ऐसे ऐसे पहाड़ होते हैं, पहाड़ों का ऊपर वाला अगर हिस्सा इस तरीके से आप कर दोगे तो ये पठार बन जाएगा, समझ रहे हो ना। तो ये पठार कैसे हो जाएगा भाई, पठार तो ऊपर होता है, तो वो कैसे कहीं ना कहीं विनाश हो जाएगा उसका, तो ये तो ध्यान देना है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है सेवन नंबर। कक्षा आईवी का एक ईवीएस शिक्षक विभिन्न प्रकार के पशुओं जैसे सरीसृप और उभयचर का एक वीडियो दिखाता है, उनके बारे में चर्चा करता है। इस गतिविधि का सबसे उपयुक्त उद्देश्य छात्रों का ध्यान डॉट डॉट की ओर आकर्षित करना है। बताइए, एक क्लास इतने इतने का जो अध्यापक है भैया पर्यावरण में क्या करता है कि सरीसृप और उभयचर का एक वीडियो दिखाता है। सरीसृप और उभयचर का एक वीडियो दिखाता है कि भाई जो जल में रहते हैं, जो स्थल में रहते हैं, और उनको दिखाने के बाद एक उद्देश्य आता है, तो वो क्या है? पशुओं को भोजन, पशुओं का भोजन दिखाने में यानी आकर्षित करता है, कौन सा आकर्षित करेगा? पशुओं और उनके जीवन में विभिन्नता का निरीक्षण करने में। बड़ा आंसर, पॉजिटिव आंसर यही हो जाएगा, क्योंकि उनकी विभिन्नता क्या है, ये जल में रहते हैं, क्या खाते होंगे, कैसे रहते होंगे, क्या तापमान होगा, तो आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एट नंबर। एट नंबर देखिएगा, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, क्या बात है, ध्यान दीजिएगा। आपसे कह रहा कंप्यूटर, सेलुलर फोन इत्यादि इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के अपशिष्ट को क्या कहा जाता है। स्वागत है। देखिएगा आपसे साफ साफ कह रहा कि कंप्यूटर का जो अपशिष्ट होता है, सेलुलर फोन का जो अपशिष्ट होता है, इलेक्ट्रॉनिक जितने भी उपकरण हैं उनका जो अपशिष्ट होता है वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा दोस्तों, वो कहलाएगा ई वेस्ट कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ई वेस्ट कहलाएगा, जिसको इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट कहा जाता है। आंसर हमारा ए लॉक हो जाएगा। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे। एक भाई आंसर कोई मारता है उसके पीछे ही आंसर मारने लगते हो आप लोग, है ना, गलत बात है ना। तो अपना दिमाग लगाओ, नहीं पता तो उसको सीखने की कोशिश करिएगा। चलिए चलो भाई बताइए, जवाब दीजिएगा। बहुत बढ़िया। सर मैंने करेक्शन कराया है लेकिन कैफ़े वाले ने बिना करेक्शन किए सबमिट कर दिया, अब करेक्शन नहीं हो रहा है, तो अब क्या करें? अब कैफ़े वाले को पीट दो, पटक के मारो, ठीक है ना, क्योंकि कैफ़े वाले बड़ा दिक्कत करते हैं, समस्याएँ ये हमारे पास आती हैं, मैं ही, मैं क्या ही करूँगा बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? कोई बात नहीं है, दिमाग ना लगाओ, अभी पढ़ाई करो और क्या करना है, एग्जाम दीजिएगा। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किस वर्ष हुई है? तो यहाँ पर 1973 में हुई है, आंसर हमारा बी हो जाएगा, 1973 में हुई है। एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा, एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा कि क्वेश्चन में जब पूछा जाए, क्या बेटा, क्वेश्चन में जब ये पूछा जाए कि बाघ दिवस हम कब मनाते हैं, तो आप क्या मारेंगे? बाघ दिवस हम कब मनाते हैं? तो जो बाघ दिवस होता है टाइगर डे, ठीक है ना, तो बाघ दिवस हम कब मनाते हैं, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में अगर देखा जाए मिलान वाले में तो 29 जुलाई को मनाते हैं, ठीक है, ये भी दिमाग में बैठा लेना। 1973 को प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी और भारत में सबसे ज्यादा जो टाइगर है वो कहां पर है? मध्य प्रदेश में है। टाइगर स्टेट कहा जाता है मध्य प्रदेश को कहा जाता है, ये भी बात दिमाग में बैठा लेना है। अगला क्वेश्चन है टेन नंबर आपके स्क्रीन पर है, आपको लॉक करना है, जवाब दीजिए। थैंक यू, बहुत सुंदर। चलो हाँ, अभी थोड़ी सी तबीयत में सुधार है, अभी कवर होने में थोड़ा वक्त लग जाएगा, ठीक है। चलो, स्वाद कलिकाएं पाई जाती हैं। देखिए, एक आपकी टंग जो होती है उसमें एक आपका अग्रभाग होता है, एक मध्य भाग होता है, एक आपका लास्ट का जिसको पश्च भाग भी कहा जाता है, ठीक है ना। तो किनारे के कुछ और स्वाद होते हैं, आगे के कुछ और स्वाद होते हैं, पश्च के कुछ और स्वाद होते हैं, मध्य के कुछ और स्वाद होते हैं। तो जीभ के हर भाग पर एक अलग अलग स्वाद होता है, कहीं खट्टा होता है, कहीं मीठा होता है। तो वही स्वाद कलिकाएं जो होती हैं वो आपकी जीभ पर होंगी, न कि दांत, नाक, गले में होंगी। आंसर हमारा बी चला जाएगा, तो इसलिए ये टंग वाले ऑप्शन की तरफ चला जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, ग्यारह नंबर की बच्चों के लिए कितने घंटों की नींद आवश्यक है? बहुत सुंदर सा प्रश्न है, आपको जवाब देना है। बच्चों के लिए बेटा कितने घंटों की नींद का यहाँ पर दावा किया गया है एनसीईआरटी ईवीएस पैटर्न में कि भाई बच्चे जो है कितने घंटे सोएंगे, अगर इससे कम सोएंगे तो उनके लिए घातक साबित होगा। चलो सिक्स आवर बता रहे, क्या बात है, हैं? तुमने कभी सिक्स आवर सोया है? तुमने आठ नौ दस आवर सोया होगा कम से कम, तो बच्चों को तुम सिक्स आवर सुला रही हो, कितना गलत गलत ऑप्शंस लगाएंगे, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा। बच्चों के लिए भाई हम वयस्कों से तो थोड़ा ज़्यादा ही होगा, तो बच्चों के लिए जो घंटे की आवश्यक है आठ घंटे है। हम आपको वयस्कों की बात करें उसमें भी ये कहा जाता है कि सेवन से एट आवर जो है हमारे लिए क्या है, सोना आवश्यक है। तो बच्चों के लिए कैसे छः घंटा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बारह नंबर आपके स्क्रीन पर यह है, आपको लॉक करना है। आपको यहां पर लॉक करना है कि किस जैव क्षेत्र में स्टेप शब्द जुड़ा हुआ है, कौन सा ऑप्शन जो है स्टेप शब्द जुड़ा हुआ है, आपको लॉक करना है, जवाब देना है। चलो बहुत सुंदर भैया, बहुत बढ़िया। देखिए किस जैव क्षेत्र से स्टेप शब्द जुड़ा हुआ है, तो वो जुड़ा हुआ है घास के मैदान से जुड़ा हुआ है। हम उष्णकटिबंधीय वन, सवाना, केनिफेरस क्या क्यों लगाएँगे, क्यों क्यों लगाएँगे भाई? हम घास का मैदान इसलिए लगा देंगे क्योंकि स्टेप से बना हुआ है एक स्टेपी, और स्टेपी जानते ही हो जो किसको जोड़ता है, जो जोड़ता है यूरेशिया को जोड़ता है। यूरेशिया, यूरेशिया से में जो घास के मैदान होते हैं दोस्तों, वहां पर स्टेपी पाए जाते हैं। यूरेशिया का मतलब होता है यूरोप प्लस क्या है, यूरोप प्लस जो है एशिया की बात हम कर लेते हैं, यूरेशिया कहा जाता है। इसलिए घास का मैदान हो जाएगा, बस दिमाग में इतना आपको रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे कि बसा के प्रमुख स्रोत क्या हैं। बसा के प्रमुख स्रोत क्या हैं, ए बी सी डी में आपको लॉक करना है। अंडा, मांस, अखरोट, खाद्य तेल, दूध, हरी सब्जियां, गाजर, टमाटर, option number B. Brown oats, salad, दलिया, C option number. And last one D कह रहा है नींबू, संतरा, आंवला, अमरूद। बसा की बात अगर कर रहा है, बसा का मतलब होता है कि अगर आपके शरीर में फैट की आवश्यकता है, फैट जो पदार्थ प्राप्त करवाते हैं उनका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, आपको लॉक करना है। जवाब दीजिएगा। चलिए देखिए आंसर क्या हो जाएगा, जो अंडा, मांस, अखरोट, खाद्य तेल है, यही दोस्तों सबसे ज्यादा बसा को प्रोड्यूस करेंगे। आंसर हमारा ए लॉक हो जाएगा, क्योंकि खाद्य तेल अगर आ जा रहा है तो समझ लो कि सब सबसे बड़ी समस्या यही है। खाद्य तेल और मांस की अगर मैं बात करूंगा तो ये सबसे ज्यादा बसा को देने वाले हैं। आंसर हमारा ए लॉक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चौदह नंबर आपके स्क्रीन पर है कि रक्त में उपस्थित अपशिष्ट पदार्थों को अलग करने का कार्य कौन करता है, बताइए। रक्त में उपस्थित अपशिष्ट पदार्थों को अलग करने का कार्य, अगर आप गलत करते हो तो आपको अरे ये कैसे गलत हो गया, आपको पता है, मुझे पता है, मुझे ये पता है, आपको आता है ये प्रश्न, लेकिन अगर गलत हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं आपने क्वेश्चन सही से नहीं पढ़ा। देखिए यकृत वाले बहुत सारे बच्चे यकृत मार रहे हैं, क्यों मार रहे हैं? क्योंकि क्वेश्चन नहीं सही से पढ़ा है, क्योंकि आपको मारना ही है। आंसर हमारा वृक्क हो जाएगा, एक दो बच्चों ने मारा है, आंसर बी हो जाएगा। अरे आपने क्या नहीं सुना है, वृक्क को किडनी कहा जाता है और किडनी को ही वृक्क कहा जाता है, वृक्क को किडनी, किडनी को वृक्क कहा जाता है। ये क्या करती है, ये ब्लड को साफ करने, डायलिसिस पद्धति आपने सुनी है ना, तो रक्त में जो उपस्थित अपशिष्ट पदार्थों को अलग करेगा वो कौन करेगा, किडनी ही करेगी। बोलो बोलो क्लियर है ना, आपको पता था फिर भी आपने गलत किया, और किया क्यों किया ये रीजन आपको पता होना चाहिए। आंसर हमारा बी चला जाएगा। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर लॉक किया जाए। तो फिल्टर जो भी होता है, ब्लड होता है, वो किडनी के माध्यम से होता है, वृक्क के माध्यम से होता है। बहुत आसान था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। Question number next, question number next दोस्तों लॉक किया जाए। आवाज नहीं आ रही क्या? आवाज क्लियर होगी जहां तक मुझे उम्मीद है।
निम्नलिखित में कौन सी शिक्षण की उपयुक्त विधि है? शिक्षण की अगर उपयुक्त विधि देखा जाए तो इसमें जो सी ऑप्शन आ रहा है बच्चों का भर भर के आ रहा है तो मैं कहूँगा कि संगोष्ठी और परियोजना बिल्कुल सही है। संगोष्ठी और परियोजना से बढ़िया आंसर नहीं हो सकता। श्रुतलेख वाले सभी ऑप्शन कट जाएँगे, दत्त कार्य वाले और श्रुतलेख वाले ऑप्शन कट जाएँगे। अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके स्क्रीन पर है सोलह नंबर। मधुमेह नामक रोग कौन से हार्मोन्स की कमी से होता है? बताइए। Melatonin, insulin, parathyroid hormone, adrenal. बहुत बढ़िया, क्या बात है। देखिएगा दोस्तों, अगर हम मधुमेह की बात करेंगे तो मधुमेह आएगा इंसुलिन के साथ। लैगर हैंस कोशिकाएँ जो होती हैं, अग्न्याशय होती हैं, उससे संबंधित होता है। मधुमेह नामक रोग जो होता है वो इंसुलिन से रिलेट करेगा। बहुत आसान है। अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ेंगे। सत्रह नंबर देखिए, अरब सागर में स्थित भारत का प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्र है। अब ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए तो फिर आप क्या करेंगे बताइए। ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाता है कि अरब सागर में, ये क्वेश्चन पिछली बार यूपी टेट में दो बार आया है, एक बार CTET में भी पूछा गया है। यूपी टेट में तो बहुत बार इसको पूछ लिया गया, लेकिन क्वेश्चन के ऑप्शन CTET में भी बदल जाते हैं। तो ध्यान दीजिए, आपका एग्जाम जो लगा है आगे कि अरब सागर में स्थित भारत का जो प्रमुख तेल क्षेत्र है वो है बॉम्बे हाई है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या चला जाएगा, ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 जो पैडागोजी का CTET का चुनिंदा प्रश्न है कि एनसीएफ 2005 ने कक्षा एक और दो के लिए ईवीएस के किसी भी निर्धारित पाठ्यक्रम और पाठ्य पुस्तकों की अनुशंसा नहीं की है। इसका सबसे उचित कारण क्या है? मतलब क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा, जो आप जब सरकारी स्कूल में पढ़ाने जाओगी या जाएँगे तो आप वहाँ ये देखेंगे कि क्लास वन और क्लास टू है ना, उसमें पर्यावरण है ही नहीं, है ना। तो ये पर्यावरण ना होने का कारण क्या है? ईवीएस केवल तृतीय कक्षा से आगे वालों के लिए है, कक्षा एक और दो शिक्षार्थी पढ़ और लिख नहीं सकते, प्रासंगिक शिक्षण वातावरण प्रदान करना है, पाठ्यक्रम के भार को कम करना है। अब कौन से नहीं हो सकते भाई? ईवीएस एक और दो कक्षा में क्यों नहीं है? क्या आगे तीन वालों, ये केवल की बात कर रहा है तो निगेटिव है, आंसर काट दीजिएगा। पाठ्यक्रम को भार कम करने के लिए निगेटिव है। आप देखिए लिख नहीं सकते, बच्चे क्यों नहीं लिख सकते भाई? बच्चे को तो कभी गलत नहीं बत, बत, बनाना है, बच्चा तो समझो डीएम है। आंसर हमारा सी हो जाएगा। क्लास एक और दो में इसलिए नहीं है क्योंकि बच्चों को उसी वातावरण में आपको सिखाना है जिसमें वो सीखना चाहते हैं और वो आसानी से सीख जाएँगे, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन नंबर 19 नंबर पर आएँगे। चलो 19 नंबर पर आएँगे, आपको लॉक करना है, आपको जवाब देना है। आंसर क्या हो सकता है बताइए। बहुत सुंदर, देखिए दोस्तों, हमसे कह रहा है साफ साफ कि निरंतर होने वाले सामान्य शोर के दुष्प्रभावों के कारण को कहते हैं। अगर निरंतर शोर हो रहा है, है ना, इधर भी पों पों, इधर भी टें टें, है ना, वाहन निकल रहे हैं, ठेला निकल रहा है, ट्रक निकल रहा, इसको कहा जाता है धीमा जहर। इसको धीमा जहर कहा जाता है, मतलब तुरंत नहीं मारेगा, धीमे धीमे आपको घोंट के मार देगा। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर। ट्वेंटी नंबर आपसे कह रहा है, ये देखो कोई कह रहा है तीव्र जहर, बड़े होशियार हो ना, तभी तो कहते हैं पढ़ाई पे ध्यान दिया करो, इसीलिए कहते हैं पढ़ाई पे ध्यान दिया करो, है ना। इधर उधर लोगों से क्या कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, इसी कह, इसीलिए कहा जाता है कि पढ़ाई पर अगर ध्यान दोगे या देंगी तभी सिलेक्शन होगा, वरना नहीं, क्योंकि टैलेंट की कमी नहीं है आजकल। ट्वेंटी नंबर, ट्वेंटी नंबर देखिएगा, कह रहा अध्ययन के आधुनिक दृष्टिकोण में छात्रों को अपनी गति से अध्ययन की स्वतंत्रता दी जाती है, जिसे कहा जाता है। कमेंट कीजिएगा। अध्ययन के आधुनिक दृष्टिकोण में छात्रों को अपनी गति से अध्ययन की स्वतंत्रता दी जाती है, जिसे कहा जाता है, क्या सक्रिय अध्ययन कहा जाएगा, अनुकूली अध्ययन कहा जाएगा, सहयोगपूर्ण। अब जो बच्चा सहयोगपूर्ण लगाएगा वो आंसर क्लॉक कर ले जाएगा, क्योंकि ये ऐसा ऑप्शन है जो एग्जाम के आपके सात से आठ क्वेश्चन में आपको देखने को मिलेगा। तो याद रखना कि जहाँ पर भी सहयोग आ जाए, ये ट्रिक हमारी याद रखना, जहाँ पर सहयोग आ जाए, ये पॉजिटिव वर्ड है, टैग वर्ड का पॉजिटिव वर्ड है, जहाँ पर सहयोगपूर्ण आ जाए, अर्थपूर्ण अधिगम आ जाए, वहाँ पर तुरंत ठोक देना, दिमाग नहीं लगाना, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आएँगे। किस रेडियो सक्रिय तत्व के विकिरण से उपजाऊ मृदा भी नष्ट हो जाती है? कौन सा ऐसा ऑप्शन है जहाँ पर यह देखा जाता है कि एक ऐसा रेडियो सक्रिय तत्व जो मृदा भी नष्ट कर देता है? तो अगर मृदा की बात करेंगे तो स्ट्रांसियम, ये भी है एक रेडियो सक्रिय तत्व, यूरेनियम, थोरियम, ये थोरियम जो है आपके केरल में पाया जाता है, मोनोजाइट की बालू में पाया जाता है, मोनोजाइट इसका एस्क होता है। अगर मैं आपसे कहता हूँ दोस्तों यहाँ पर जो आंसर डी है ना, यही सही हो जाएगा, क्योंकि ये तीनों क्या हैं हमारे रेडियो सक्रिय तत्व हैं जिनकी अधिकता से मृदा भी, जिनके विकिरण से मृदा भी नष्ट हो जाती है। अगला question twenty number two, twenty two देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, बताइए लॉक किया जाए। स्वागत है नए बच्चों का, स्वागत है पुराने बच्चों का स्वागत है। जितने भी बच्चे हैं लास्ट के कुछ क्षणों में जो भी समय बचा हुआ है वो अपना टाइम जो है थोड़ी सी पढ़ाई पर जरूर ध्यान दें, क्योंकि ये वक्त पढ़ने का है, जिंदगी भर कोई नहीं पढ़ता है, रियलिटी तो ये है। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? तो वो है राजस्थान की। राजस्थान एक ऐसा क्षेत्र है जो सबसे बड़ा इलाका है, जो अगर हम देखें भारत का राजस्थान, भारत का राजस्थान जो इलाका आता है, जो ये आप पश्चिमी इलाके में पड़ता है, गुजरात के ऊपर वाला क्षेत्र, गुजरात तक जो समुद्री तटीय रेखा लगती है, लेकिन गुजरात के ऊपर वाला जो क्षेत्र है ये पड़ता है राजस्थान, और महाराष्ट्र भी है, गोवा भी है, गुजरात भी है, ये तटीय इलाके से लगते हैं, लेकिन गुजरात को छोड़ के। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री देखिएगा, लॉक किया जाए, आंसर क्या होगा?
कार्बोहाइड्रेट तथा वसा युक्त भोजन को क्या कहा जाता है? कार्बोहाइड्रेट तथा वसा युक्त भोजन को हम क्या कहेंगे, कमेंट कीजिएगा। बहुत सुंदर। कार्बोहाइड्रेट की अगर मैं बात करता हूँ तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है ये देता है हमें एनर्जी देता है। क्या देता है? हमें एनर्जी देता है। बोलो क्लियर है? जब हमें शरीर से एनर्जी यानी शरीर को एनर्जी मिलेगी किसी भी खाना से तो हम कहेंगे ऊर्जा देने वाला भोजन। ऊर्जा देने वाला भोजन क्यों मारा है? क्योंकि आपको ये पता है ना कि कार्बोहाइड्रेट जैसे आलू उबला हुआ है, शकरकंद है, मीठी चीज जितनी भी है, कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट क्या है? जैसे जिम करने वाले होते हैं या जिनको वीकनेस होती है तो उनको जल्दी से घोल पिलाया जाता है, या आ, कोई ऐसा पदार्थ जिसमें शर्करा होती है तो कहते हैं ना कार्बोहाइड्रेट दो तो इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। तो ऊर्जा देने वाला जो भोजन होता है वो कार्बोहाइड्रेट और वसा होता है। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर यह रहा ट्वेंटी फोर। चलो बहुत बढ़िया, हाँ ऑनलाइन वाला प्रैक्टिस सेट है बेटा। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। ईवीएस में निम्नलिखित में कौन सा सीखने का सिद्धांत है? कौन सा सीखने का सिद्धांत है? अब सीखने का सिद्धांत है, जैसे आप ये बताओ कि आप जब छोटे थे तो आपको कैसे सिखाया जाता था या कैसे सिखाया जाना चाहिए था, या आज आप पढ़ाओगे जाके एक विद्यालय में तो कैसे सिखाओगे? तो हम कहेंगे ज्ञात से अज्ञात की तरफ ही जाओगे आप। पहले जो चीज ज्ञात है, मालूम है, और जो चीज फिर जो है अज्ञात है, जो नहीं मालूम है, है ना, वहीं से बढ़ोगे ना, तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर डी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर है 25। अत्यधिक तापमान के कारण किसे तापीय द्वीप कहा जाता है? अत्यधिक तापमान का मतलब है कि कहां पर सबसे ज्यादा टेम्परेचर देखा जाता है, इसलिए अगर टेम्परेचर देखा जाता है तो उसे तापीय द्वीप कहा जाता है। और अगर तापीय द्वीप कहा जाता है तो वो किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है महानगरों को कहा जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर सी हो जाएगा। 26 देखिएगा, ये आपके लिए बेहतरीन क्वेश्चन है, भले ही ना आए एग्जाम में आपको आना चाहिए कि एक ऐसी एनसीएफ के बारे में हम बात कर रहे हैं कि भाई किस राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा एनसीएफ, एनसीएफ का मतलब होता है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, ने पर्यावरण अध्ययन को प्राथमिक स्तर पर एक समन्वित पाठ्यक्रम क्षेत्र के रूप में पढ़ाए जाने की सिफारिश की है। अब जवाब दीजिएगा कि भाई जो पर्यावरण, जो आपका पर्यावरण स्टडी है यानी ईवीएस है, ईवीएस सेक्टर है, इसको प्राथमिक क्षेत्र में शामिल कर लो, प्राथमिक विद्यालय में शामिल कर लो, प्राथमिक स्तर पर शामिल कर लो। ये कौन से एनसीएफ ने सुझाव दिया था? ये दिया था एनसीएफ 2000 ने दिया था, इसलिए आंसर हमारा सी चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है 27 नंबर, रेडियो सक्रिय तत्व कौन से हैं? आपको पता है, अभी अभी हमने तीन तत्व बताए, नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूं। जिस तरीके से आप स्ट्रांसियम की बात करते हो, स्ट्रांसियम भी एक क्या है? स्ट्रांसियम एक रेडियो सक्रिय तत्व है। इसी तरीके से आप थोरियम की बात करते हो, थोरियम क्या है? एक रेडियो सक्रिय तत्व है। इसी तरीके से आप क्या यूरेनियम की बात करते हो तो यूरेनियम क्या है? एक रेडियो सक्रिय तत्व है। तो यूरेनियम, थोरियम, स्ट्रांसियम ये क्या है? रेडियो सक्रिय तत्व है, इसलिए आंसर हमारा सी चला जाएगा।
किसी नदी के प्रदूषण स्तर की माप की जाती है, कमेंट कीजिएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा कि किसी नदी के प्रदूषण स्तर की माप की जाती है तो वो की जाती है बीओडी से की जाती है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड होता है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड होता है, बैठा लीजिएगा यहाँ पर। इसलिए क्यों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड में ये होता है कि जो ओ है ये ऑक्सीजन होती है, इससे क्या होता है नदियों में जो घुली मात्रा होती है ऑक्सीजन की, इसकी जानकारी बीओडी से ही होती है कि कितनी ऑक्सीजन घुली हुई है। अगर ऑक्सीजन की मात्रा सही है तो प्रदूषण कम है, ऑक्सीजन की मात्रा खराब है तो प्रदूषण ज्यादा है। ठीक है, चर्नोबिल दुर्घटना से व्यापक जलहानि के कारण थे। ये चर्नोबिल जो दुर्घटना है ये क्या है, इसके बारे में मैं आपको बता देता हूं, बताता हूं। हाँ जी बिल्कुल सही बात है, बहुत बढ़िया। चलो, रिएक्टर में इस्तेमाल होने वाले ईंधन की क्षणों के परखच्चे उड़ गए थे, जो एक चर्नोबिल दुर्घटना थी जिसमें 32 लोगों की मौत हो गई थी। मैं बता दूं, एक रेडिएशन निकला था, रेडिएशन की बजाय पूरी तरीके से वो जल गए थे, दर्जनों लोग जो है रेडिएशन की वजह से जल गए थे। रेडिएशन यानी रेडियोधर्मी तत्व, रेडियोधर्मी प्रदूषण था चर्नोबिल दुर्घटना का कारण। इसमें कई लोग जल गए थे, किस प्रदूषण की वजह से? रेडियोधर्मी प्रदूषण की वजह से। चर्नोबिल दुर्घटना को याद रखिएगा। तीस नंबर पैडागोजी कॉन्सेप्ट, बड़ा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। ईवीएस शिक्षक के लिए निम्नलिखित में कौन सा एक वांछनीय अभ्यास है? आपको लॉक करना है, जवाब देना है, जवाब दीजिएगा, आंसर क्या होगा? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। ईवीएस शिक्षक के लिए निम्नलिखित में कौन सा एक वांछनीय अभ्यास है? विविध कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक आयामों को संबोधित करना, ईवीएस की अवधारणा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करने के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करना, ईवीएस के छह विषयों की रैखिक व्यवस्था करना, या केवल। अब देखिए ये तो हम कहीं ना कहीं ऑप्शन नंबर सी और डी काट सकते हैं, क्योंकि ऑप्शन नंबर ए और बी सबसे ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। तो ए और बी में अगर देखा जाए तो कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है? विविध कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक वाला जो ऑप्शन है इससे बेस्ट नहीं होगा, क्योंकि प्रोत्साहन करना, ध्यान दीजिएगा, संबंधित केवल उसकी अवधारणा को ले लो या बहुसांस्कृतिक आयाम ले लो, तो हमें तो कहीं ना कहीं विविध कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक आयाम को लेना है ना, तो इसलिए ये भी और आपको देखना है कि जब प्रोत्साहन करना लिखा हो तो उसको सही अर्थ में समझें कि कहाँ कैसे प्रयोग हो रहा है। अदृश्य प्रदूषण किसे कहा जाता है? पूरे पचास क्वेश्चन है, जो हार गया वो भाग गया, सिंपल सी बात यह है। अदृश्य प्रदूषण किसे कहा जाता है? मात्र पांच मिनट में इकतीस से पचास क्वेश्चन, यानी आने वाले बीस क्वेश्चन में अपने आप को ये समझते हो अच्छा है आपका स्कोर, तो बीस में सात क्वेश्चन सही करके दिखाइए, मजा आ जाएगा। अदृश्य प्रदूषण किसे कहा जाता है? तो अदृश्य प्रदूषण कहा जाता है ध्वनि प्रदूषण को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ध्वनि प्रदूषण एक ऐसा प्रदूषण है जो आपको दिखेगा नहीं। जल प्रदूषण दिख जाएगा, मृदा प्रदूषण भी आप चेक करोगे तो दिख जाएगा, है ना, वायु प्रदूषण भी आपको महसूस हो जाएगा, लेकिन लेकिन ध्वनि प्रदूषण को एक अदृश्य प्रदूषण की श्रेणी में रखा गया है, जिसको कहा जाता है धीमा जहर कहा जाता है, है ना। चलिए, छोटे समूह चर्चा निम्नलिखित में किसे प्रोत्साहित करती है? बताइए, लॉक किया जाए।
बहुत बढ़िया। चलो, छोटे समूह चर्चा निम्नलिखित में किसे प्रोत्साहित करते हैं, यानी छोटे जो समूह नहीं होते हैं वो बताना है, ग्रुप्स जो होते हैं। तो मैं कहूँगा सक्रिय साझेदारी बिल्कुल सही है, पारस्परिक सत्र, सहकर्मी आधारित संचार, बिल्कुल बिल्कुल हम कह सकते हैं कि कोई भी ऑप्शन निगेटिव है ही नहीं, आंसर आल के साथ चला जाएगा। विभिन्न देशों में मानव स्वास्थ्य पर दुष्प्रभावों को ध्यान में रखते हुए अधिकतम ध्वनि सीमा कितनी निर्धारित की गई है? आपको पता है कि ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए हम क्या यूज करते हैं, डेसिबल का यूज करते हैं। बोलो कॉन्सेप्ट क्लियर। और डेसिबल को यूज करते हैं तो उसको शॉर्ट में लिखते हैं, डीवी लिखते हैं, जो स्मॉल लेटर में लिखा जाता है। साथ ही साथ ध्वनि की सीमा को निर्धारित करने के लिए 75 से 85 डेसिबल की मात्रा को रखा गया है। ये बात दिमाग में आपको बैठा लेनी है दोस्त। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। 34 नंबर एक बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, लॉक किया जाए। चौंतीस नंबर बेहतरीन क्वेश्चन है, ईवीएस की एकीकृत प्रकृति निम्नलिखित में किस किसमें मदद करती है? जो ईवीएस यानी पर्यावरण अध्ययन है, वो एकीकृत जो प्रकृति है ना, वो किसमें मदद करती है? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, आपको लॉक करना है, जवाब देना है। पाठ्यक्रम भार कम करना और बच्चों को सार्थक अधिगम में मदद करना, बाल केंद्रित दृष्टिकोण का पालन करना और बड़ी संख्या में अवधारणाएँ पेश करना, दी गई जानकारी और विवरण से सीखना, पाठ्यक्रम के भार को कम करना और विशिष्ट विषयों को पेश करना। अब देखिएगा यहाँ पर चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन ऐसे ही एग्जाम में आपको ऑनलाइन सीबीटी में मिलेंगे। ऑनलाइन में आपको ऑप्शन लगाना होगा, जो माउस से क्लिक करना होगा। अब बताइए कौन सा क्लिक करेंगे या करेंगी। यहाँ पर जो आंसर है चौंतीस नंबर का, वो आंसर हो जाएगा पाठ्यक्रम भार कम करना। क्यों? क्योंकि पाठ्यक्रम भार कम करना और बच्चों को सार्थक अधिगम में मदद करोगे तो यही पॉजिटिव आंसर होगा। याद रखना, विशिष्ट विषयों को पेश करना तो बच्चा एक प्रेशर झेल लेगा क्या? नहीं झेल पाएगा, इसलिए आंसर हमारा केवल ए होगा। सर्वाधिक ध्वनि प्रदूषण किससे होता है? हाँ, अगर आपने अभी वो वीडियो नहीं देखी है जिस बहन ने, जिस भाई ने, कि हम पहली बार सर देखने देने जा रही हैं CTET, या पहली बार हमने जो है ऑनलाइन परीक्षा नहीं दी है, बहुत से बच्चे ने दी, दे भी ली होगी पहले भी कई एग्जाम में, लेकिन अगर नहीं दी है तो मैंने बताया है कि एग्जाम को कैसे दिया जाता है, वो वीडियो जरूर देखिएगा। CTET ऑनलाइन एग्जाम कैसे दें GURUJI WORLD, ऐसे आप सर्च करोगे तो तुरंत जो है आपका एक वीडियो खुल जाएगा, आ जाएगा, उसको क्लिक कर लेना। पाँच मिनट में आपको सिखा दिया है कि कैसे दिया जाता है। सर्वाधिक ध्वनि प्रदूषण किससे होता है? सर्वाधिक ध्वनि प्रदूषण होता है जेट विमान से होता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में इतना ज्यादा टेट कैटेगरी में पूछा जाता है, बच्चा कंफ्यूज होता है, बच्चा सोचता है कि मोटर गाड़ी से, बच्चा सोचता है कि मेरे यहाँ मोटर गाड़ी है, जो मोटरसाइकिल है उसमें सबसे ज्यादा धुआँ निकलता है, तो उसको लगता है कि वही उसी से होता है। नहीं बेटा, जेट विमान से सबसे ज्यादा होता है। अगला क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर, परिवार विषय पर गतिविधियाँ और अनुभव बच्चों को बढ़ावा देंगे। परिवार विषय पर गतिविधियाँ और अनुभव बच्चों को बढ़ावा देंगे, आत्म जागरूकता, समझ, संप्रेषण, समाजीकरण। यहाँ पर अगर हम आंसर की बात करेंगे कि जो परिवार विषय पर गतिविधियाँ हैं जो उनके एक्सपीरियंस हैं, जो एक बच्चे को कैसे बढ़ावा दे सकते हैं, कौन सा ऑप्शन हो सकता है? तो हम कह सकते हैं दोस्तों किसके साथ जाएगा बताइए थर्टी सिक्स का। थर्टी सिक्स का जाएगा दोस्तों, केवल जाएगा क्या? आत्म जागरूकता होगा या समाजीकरण होगा? देखिए, यहाँ पर जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए होगा। समाजीकरण इसलिए नहीं होगा क्योंकि परिवार विषय पर गतिविधियाँ और अनुभव, बच्चे को आत्म जागरूकता, यार याद रखो पहले से ही उसने परिवार को जोड़ दिया है, परिवार विषय पहले से ही उसने समाज को परिवार में इंडिकेट कर दिया है, तो इसलिए आत्म जागरूकता का मतलब है कि बच्चे को क्यों बढ़ावा देंगे? बच्चे को इसलिए बढ़ावा देंगे क्योंकि उनकी अपनी समझ बढ़ेगी। आत्म जागरूकता का मतलब होता है अपनी समझ को बढ़ाना, क्रिएटिव बनाना। अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन, नाभिकीय पदार्थों का हितकारी प्रयोग किस क्षेत्र में किया जा रहा है? जो नाभिकीय पदार्थ हैं, नाभिकीय प्रयोग हैं, वो कहाँ पर किया जा रहा है? ऊर्जा उत्पादन में, बिल्कुल सही बात है, किया जा रहा है। चिकित्सा में भी किया जा रहा है, कृषि क्षेत्र में भी किया जा रहा है, तो ये सभी के साथ ऑल के साथ चला जाएगा। बढ़ेंगे अगली तरफ। ईवीएस में रचनात्मक अभिव्यक्ति के लिए इनमें से कौन सा विचार नहीं है? रचनात्मक का मतलब होता है क्रिएटिव, कुछ क्रिएटिव होना, क्रिएटिव होना दोस्त ध्यान दीजिएगा। क्रिएटिव अभिव्यक्ति के लिए कौन सा विचार नहीं है? जैसे ड्रामा और नाटक, तस्वीर लेना, पोस्टर बनाना, पाठ्य पुस्तक से पाठ लिखना। आंसर क्या हो सकता है? अब देखो कुछ क्रिएटिव का मतलब है कि कहीं ना कहीं एक ऐसा रचनात्मक कार्य ऑप्शन में है ही नहीं, तो पाठ्य पुस्तक से पाठ लिखना यही आंसर हो जाएगा। पोस्टर बनाओगे तो अपना दिमाग लगाओगे, तस्वीर लोगे तो कहीं ना कहीं कुछ दिमाग लगाओगे कि अरे तस्वीर वो नहीं है कि तुम्हारी अपनी सेल्फी, तुम लोग तो दिमाग केवल अपना लगाते हो कि अपनी सेल्फी ले ली और पोस्ट कर दी फेसबुक या व्हाट्सएप पे लगा दी या स्टेटस पे लगा दी, रो रहे हैं उसमें स्टेटस ठोक दिया। ये तस्वीर नहीं होती। तस्वीर वो होती है जो आप क्रिएटिव सोचते हैं कि अरे हमको इस एंगल से, हमको इस तरीके से, हमको इस ने, नेचर की, हमको यहाँ, हमको जीव, हमको जंतु, है ना, वो हम बात कर रहे हैं। फिलहाल ड्रामा और नाटक यहाँ पर क्या है, यहाँ पर केवल आप नकल मार रहे हो, पाठ्य पुस्तक में देख रहे हो और केवल लिख रहे हो। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर ही रहा, चलो बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। प्राकृतिक आपदा नहीं है, बिल्कुल सही बात है। किसी बच्चे ने कहा अग्निखंड नहीं है, भूस्खलन वो होता है जो पर्वतों का खिसकना होता है, सड़कों पर आना होता है, पर्वतों का लुढ़कना होता है, ये भूस्खलन होता है, समझिएगा देसी भाषा में, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पर कहता हूँ दोस्तों बाढ़ बिल्कुल है, भूकंप बिल्कुल है, लेकिन अग्निखंड नहीं, अग्निखंड एक मानव कृत्रिम आपदा है। चलिए चलो बहुत बढ़िया, नेक्स्ट।
यदि आपको बनना है शिक्षक और शिक्षिका तो उम्मीद है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। वायरस संक्रमण से होने वाला रोग है जुकाम है, जिसको जुकाम कहा जाता है। मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो आंसर है वो डी हो जाएगा। तब कहते हैं ना, दूर रहो दूर रहो दूर रहो। अगर नहीं दूर रहते तो तुमको भी हो जाता है। एक लोगों को घर में होता है, सबको हो जाता है, क्योंकि ये वायरल वायरल क्या है, इन्फेक्शन होते हैं और वायरस की वजह से ही ये होता है और वायरस की खोज करी है इवॉन विस्की ने करी है। ये भी बात याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ेंगे, लास्ट के दस प्रश्न आपको लॉक करना है। निम्नलिखित में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर है? CTET का चुनिंदा प्रश्न जो हर शिफ्ट में पूछा जाने वाला प्रश्न है, हर बार आता है। कहता है कि निम्नलिखित में कौन ख्याति प्राप्त जो है वेट लिफ्टर है, तो यह है कर्णम मल्लेश्वरी है क्या? कमेंट कीजिएगा। कर्णम मल्लेश्वरी है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हमारा डी चला जाएगा। अच्छा, कर्णम मल्लेश्वरी से क्वेश्चन और आता है, कहता है कर्णम मल्लेश्वरी किस राज्य से है? ये आपके लिए होमवर्क है। गुजरात का भुज शहर किस प्राकृतिक आपदा के कारण ध्वस्त हुआ? गुजरात का भुज शहर किस प्राकृतिक आपदा के कारण जो है ध्वस्त हुआ था? चलो भाई देखिए, गुजरात में आया था, एक्चुअल में भूकंप आया था। गुजरात में भूकंप आया था। हम लोग बावनवा रिपब्लिक डे मना रहे थे उस समय, ध्यान दीजिएगा, हम लोग बावनवा रिपब्लिक डे मना रहे थे। समय की बात अगर मैं कर लेता हूं तो ये 2001 में आया था। सुबह जब मैं मना रहा था, यानी हम लोग मना रहे होंगे आठ बज के छियालीस मिनट पर, इसी तरीके का इंडियन स्टैंडर्ड टाइम था, और उस समय दहल गया था ये गुजरात का जो भुज डिस्ट्रिक्ट है वो दहल गया था। आपको मैं बता दूं, ये दो मिनट से भी ज़्यादा समय यहाँ पर कहीं ना कहीं पूरी तरीके से उद्गार हुए और मकानों का ढहना सब कुछ हुआ। बहुत ज़्यादा दोस्तों, बहुत तीव्रता थी, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर जो आंसर देखा हमने ए हो जाएगा, लॉक हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। हाँ जी, गुजरात का भूकंप जो भुज भूकंप के नाम से जाना जाता है, 2001 में आया हुआ था, ठीक है। तीव्रता थी 7.7, मरने वालों की संख्या बहुत थी, बीस हजार से भी ज्यादा लोग मरे थे, एक लाख सड़सठ हजार लोग घायल हुए थे, पता है दोस्त। चलो बताइए, सुनामी लहरों की जो उत्पत्ति होती है ये कैसे होती है? ये होती है समुद्री भूकंप से होती है। सुनामी की बात करेंगे, समुद्र में उठने वाली ऐसी सुनामी कहां से आया है? सुनामी एक शब्द है जिसको जापान से लिया गया है, जापानी एक शब्द है, ठीक है ना। चलेंगे, वायु का जो आवरण पृथ्वी की चारों ओर से घेरे हुए है उसको क्या कहा जाता है? वायु का जो आवरण है जो पृथ्वी को चारों ओर से घेरे हुए है उसको कहा जाता है वायुमंडल कहा जाता है। वायुमंडल में ऑक्सीजन भी है, वायुमंडल में नाइट्रोजन भी है, वायुमंडल में आपका आर्गन भी है, वायुमंडल में बहुत सारी गैसेज हैं, जैसे CO2 भी है। इसी तरीके से मैंने कहा कि ऑक्सीजन अगर देखा जाए 21 परसेंट, नाइट्रोजन देखा जाए 78 परसेंट, ऐसे ही इसी तरीके से 0.03 परसेंट, ठीक है ना, ये देखने को मिल जाएगी। आर्गन कितनी होती है जरा कमेंट कीजिएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। मनुष्य के लिए निम्नलिखित में वायुमंडल की सबसे महत्वपूर्ण गैस कौन सी है? अब वायुमंडल की गैस की बात ही कर ली गई है तो मैं बता देता हूं कि एक गैस होती है जिसको कहा जाता है लाइफ चेंजर, जिसको कहा जाता है जीवनदायिनी। क्या कहा जाता है? जीवनदायिनी कहा जाता है। और जीवनदायिनी है वो है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है वायुमंडल में? 2093 परसेंट है, जिसको कहा जाता है 21 परसेंट कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? तो वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में जो पाई जाती है वो पाई जाती है नाइट्रोजन पाई जाती है, 78 परसेंट पाई जाती है। ये भी बात दिमाग में बैठा लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर, लॉक किया जाए। सैंतालीस नंबर देखिए क्या है, भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है वृष्टि है। अगर आप देखोगे भारत के कई क्षेत्र में, भारत का जो बीच वाला क्षेत्र है, ठीक है ना, तो उसमें पठारी इलाके में देखिएगा वृष्टि, वृष्टि की बात अगर कर लूं, वृष्टि का मतलब है कि आपकी जो वर्षा है इसका एक असमय ना होना, ठीक है ना, राजस्थान के इलाके में होना या ना होना, जम्मू कश्मीर के इलाके में होना या ना होना, वृष्टि छाया प्रदेश हो जाना कभी-कभी भारत के बीच वाले खंड में, चंबल से नीचे वाले पार्ट में, तो आंसर हमारा बी हो जाएगा। वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है, कमेंट कीजिएगा। तो वायुमंडल की सबसे ठंडी परत जो है वो बताइएगा, कमेंट कीजिएगा फटाफट। आयन मंडल में क्या होता है? तो आयन मंडल में, क्षोभ मंडल में, क्षोभ मंडल में वर्षा होती है। ताप मंडल में, जिसको समताप मंडल कहा जाता है, इसमें ओजोन परत है, ठीक है ना, इसमें ही आपके वायुयान उड़ते हैं। आयन मंडल में क्या होता है बताइए फटाफट, रेडियो तरंगें होती हैं क्या? मध्य मंडल में क्या होता है? ठंडी परतें हैं। ठंडी परतों की बात करें तो मध्य मध्य मंडल के अंतर्गत आता है। इसका जो तापमान है वो रात का तापमान माइनस में चला जाता है, 49। आयन मंडल को कहा जाता है आयनोस्फीयर। चलो प्लेलिस्ट को सारी वॉच करिएगा। सर पहली बार CTET देने जा रहे हैं, कैसे पढ़े भाई? प्लेलिस्ट को वॉच करिएगा। प्लेलिस्ट में क्या है, प्लेलिस्ट अगर आप चाहोगी या चाहेंगे आप तो दो घंटे में सब खत्म हो जाएगा। ऐसे ही नहीं कि कोई भी वीडियो खोल लो और CTET क्लियर हो जाए। तुरंत सारी वीडियो देख लीजिएगा जाके, जल्दी जल्दी बढ़ा बढ़ा के, और एग्जाम क्लियर हो जाएगा। वादा है, कोई पेड कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं, कोई किताब खरीदने की आवश्यकता नहीं है, बस पढ़ना है, आपको खुद पढ़ना पड़ेगा। कोई ऐसा नहीं आ जाएगा कि कल पेपर है आज रात में तुमको घुट्टी पिला के चला जाए। सिंपल सी बात है, पेपर छोटा हो या बड़ा हो, क्रैक करने के लिए पढ़ना पड़ेगा, ये जीवन का सत्य है। मनुष्य की आहार नाल अनुपस्थित होती है, ये कमेंट आपको करना है, बताइए कौन सा जवाब सही हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका अंधनाल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और आज का अंतिम प्रश्न ये रहा, और मैराथन तो हम वीडियो की पाँच वीडियो आपको मैराथन देंगे ही देंगे, ठीक है ना। पाँच वीडियो हम मैराथन देंगे ही देंगे, जिसमें एक वीडियो में आपका पूरा ईवीएस डिटेल वाला, दूसरे में हम आपको मैथ डिटेल वाली, तीसरे में हम आपको क्या देंगे, सीडीपी डिटेल वाली, ठीक है ना। ये तीन हो गए। बचा आपका इंग्लिश और संस्कृत एक वीडियो में देंगे, और बचा आपका हिंदी पैडागोजी एक वीडियो में देंगे। तो पाँच वीडियो मैराथन के लिए इंतजार करिए। हो सकता है अगर आप ये वीडियो देख रहे हो एक दिन पहले तो वीडियो हमने करा दी होंगी, ठीक है। तो इसलिए हम कहते हैं ना, पाँच वीडियो मैराथन के लिए सबको बता दो। आप भी अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एग्जाम आपका हो जाए, आप अध्यापक अध्यापिका बन जाओ, चैनल को अनसब्सक्राइब मार देना। मिनीमाता रोग का संबंध निम्नलिखित में किससे है, आपको जवाब देना है। दोस्तों अगर मैं कहता हूं मिनीमाता रोग, मिनीमाता की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर आपको ये क्वेश्चन जो है लॉक करना होगा, किसके लिए, होमवर्क के लिए। ये क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है। तो कैसी रही ये वीडियो आप सभी हमें बताइएगा। गुरुजी वर्ल्ड के टेलीग्राम से नहीं अगर जुड़े हैं तो गुरुजी वर्ल्ड के टेलीग्राम से जुड़ने के लिए G U R U J I space W O R L D, कल हमने एक पीडीएफ आपको दी है बाल विकास की, अभी हम कुछ और पीडीएफ आपको देंगे, ठीक है ना। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत सारा प्यार।
गुरुजी वर्ल्ड के टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आप सर्च करें G U R U J I एक space W O R L D. आपको GURUJI WORLD EXAM STUDY पर अगर कोई भी नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो आपके टेट CTET की सारी वीडियोस हम एक ही लिंक में, अगर एक लिंक आपको दे देंगे तो आपका CTET क्लियर हो जाएगा। इसलिए लाखों बहनें, देखिएगा लाखों बच्चे यहाँ पर GURUJI WORLD EXAM STUDY के गुरुजी वर्ल्ड वाले, यानी केवल गुरुजी वर्ल्ड सर्च करना है, वो टेलीग्राम पर सर्च करना है, ठीक है ना। तो गुरुजी वर्ल्ड पे अगर इतने यहाँ पर सब्सक्राइबर या इससे थोड़े बहुत ज़्यादा या कम आपको देखने को मिल सकते हैं, वही ज्वाइन करें। दस बीस हज़ार पचास हज़ार वाला ना ज्वाइन करें, वो हो सकता है फेक हो। तो याद रखिएगा ये टेलीग्राम आपके लिए बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर बहुत तेज़ी से अपडेट आपको हर चीज़ की मिलती है अगर आपको शिक्षक और शिक्षिका बनना है। जय हिंद, love you guys, thank you.